हेलो दोस्तों वेलकम टो अबास मूबाइल आफिशियल दोस्तों मेरे पास एक जियो एफ 220 कसेट है और इसमें प्रॉब्लम जो है वो स्पीकर का है तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि जब भी आपके पास कोई जियो कसेट एफ 220 या एफ 120 कसेट हो तो इसका डाइग् में आज हम आपको बताने वाले हैं तो चले हम आपको बता देते हैं कि इसका डाइग्राम है वो कहां से कहां पर जाता है और जब भी आपके पास कोई ऐसा प्रॉब्लम जाटा है जो कही स्पीकर का प्रॉब्लम हो तो आप इसको कैसे सॉल्फ कर सकते हैं जमबत देकर तो जब भी आपके पास कोई है तो आपको यहाँ पर जो speaker लगा हुआ है तो यह यहाँ से कन्यक्षन जो है diagram जो है यहाँ से निकल कर यह आप देख रहे हैं यहाँ पर आता है यह जो capacitor दोड लगे हुए है Black वाले यहाँ पर आता है ठीक है यहाँ पर आता है और यहाँ से यहां पर यहां से होकर यहां पर आता है तो यहां पर यह connection इसका यहां पर आता है फिर यहां से जो अगर यहां पर आपका connection नहीं मिल रहा है यह शार्ट नहीं हो रहा है तो आपको यहां पर jumper कर देना है तो connection मिल जाएगा और फिर आपका problem problem solve हो जाएगा अगर यहां से भी नहीं होता है तो आपको इसी तरहिदा के से दो ढार यहां पर यह लगे हुए हैं यहां पर आप जम्पर करके अपना problem को solve कर सकते हैं यहां यह दोलेक वले कप?' यहां से यहां पर आता है और फिर यहां पर आकर मिलता है फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहां पर एक छोटी सी IC लगी होती है जो की speaker IC होती है यहां से connection होकर इस speaker में आता है और फिर भी अगर यहां तक connection आपका अगर clear है और फिर भी आपका problem solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है यह जो छोटा सा डाइबोड लगा हुआ है आप देख रहे हैं यहां पर यह जो डाइबोड लगा हुआ है इसका जो यह वाला साइट है हमको यहां battery connector से के plus point से यह इस वाले plus point से हमको बरजा पर रखकर beep sound पर रखकर यहां पर एक सिरा और दूसरा यहां पर रखकर चेक करना है अगर b पा रहा है तो यह हमारा यह भी clear है अगर नहीं आ रहा है तो आपको यहां पर उठा कर यहां से jumper कर देना है और यहां पर आप अगर देखेंगे battery connection लगा कर यहां पर तो जो voltage battery में देने के लिए यहां पर voltage होना चाहिए वह voltage 3.7 से उपर यहां पर voltage शो करेगा और यह वाला जो सिरा यह ground है आप कहीं भी इसको रखकर रखकर चेक करेंगे तो यह ground हगा चलिए हम आपको यहां पर चेक करके दिखा दे रहें यह और यह दूसरा सिरा इदर का यह हमारा ground है आप कहीं से भी रखकर इस पर जब टच करेंगे तो यह बीप करेगा यह हमारा ground है तो अकर यहां पर आपको battery connector की जतना अगर supply नहीं आ रही है तो हमको यहां से battery connector के पाड़ battery का जो voltage है अगर वहां पर नहीं शो कर रहा है यहां पर तो उपको यहां से सिधा यहां पर jumper कर देना है और फिर आपका problem solve हो जाएगा और फिर भी अगर problem solve नहीं हो रही है तो यह वाली जो IC है जिस पर आप देख रहे हैं आपको इसको चेंज कर देना है तो आपका 100% problem solve हो जाएगा इस IC को चेंज करके अगर आप हमारे latest videos के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें